भोजपुरी गायक और एक्टर pawansingh ने लोकसभा चुनाव में BJP का टिकट ठुकरा दिया है। pawansingh ने सोशल मीडिया पर इसका ऐलान किया है। भाजपा ने पश्चिम बंगाल के आसनसोल सीट से pawansingh को उम्मीदवार बनाया था। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर pawansingh ने लिखा, भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को दिल से आभार प्रकट करता हूं। पार्टी ने मुझ पर विश्वास करके आसनसोल का उम्मीदवार घोषित किया, लेकिन किसी कारणवश मैं आसनसोल से चुनाव नहीं लड़ पाऊंगा। रातों रात बदला मिजाज। आपको बता दें कि शनिवार की शाम BJP ने pawansingh को पश्चिम बंगाल के आसनसोल से उम्मीदवार बनाने का ऐलान किया था। इसके बाद pawansingh ने पार्टी के फैसले का स्वागत किया था। मीडिया को दिए गए इंटरव्यू में pawansingh ने पार्टी का आभार जताते हुए मजबूती से चुनाव लड़ने का ऐलान किया था। pawansingh ने यह भी कहा था कि उनकी जड़ें बंगाल से जुड़ी हुई है। उनके पिता बंगाल में ही नौकरी करते थे, इसलिए बंगाल से चुनाव लड़ सकते हैं। उन्होंने खुशी भी जाहिर की। लेकिन अब pawansingh के करीबी सूत्रों के मुताबिक भोजपुरी कलाकार को बिहार के आरा संसदीय क्षेत्र से टिकट मिलने की उम्मीद थी। उन्हें लग रहा था कि आरा के मौजूदा सांसद और केंद्रीय मंत्री आर के सिंह का टिकट कटेगा और वे वहां से दावेदार होंगे, लेकिन भाजपा ने उन्हें आसनसोल सीट से चुनाव लड़ने को कहा, जहां अच्छी खासी तादाद में बिहारी वोटर है। फिलहाल इस सीट से बिहार के निवासी और फिल्म कलाकार शत्रुघ्न सिन्हा सांसद है। Bureau report, Patna.